तो नमस्ते दोस्तों, Mist Way में आप लोगों का स्वागत है। अपने थंबनेल में देख लिया है कि मैं किस के बारे में आज बात करने वाला हूँ। हाँ, आप कंप्यूटर को छोड़ो, मोबाइल से ही बना सकते हो एक प्रोफेशनल Voice Over Editing. मतलब voiceover को आप प्रोफेशनल तरीके से मोबाइल से ही रिकॉर्ड कर सकते हो, मोबाइल से ही एडिट कर सकते हो। मैं आपको बताऊंगा। थंबनेल में आपने देखा है कि एक स्क्रीनशॉट मैंने डाला है मोबाइल पकड़ के, सच में वही एडिट करके मैं दिखाऊंगा। तो इसके लिए आ, मैं आपको बोलूँगा कि आपको एक ऐप का ज़रूरत है। आप प्ले स्टोर में से एक ऐप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप का नाम है bandlab. bandlab डाउनलोड करने के बाद आप लॉगिन कर सकते हो या तो स्किप कर सकते हो। तो लॉगिन करने के बाद आप चले आओ। मैं एक जो एक प्रोजेक्ट बनाया था, एक क्लाइंट के लिए बनाया था, तो वो प्रोजेक्ट मैं आपको एडिट करके दिखाता हूँ कैसे मैंने एडिट किया। मतलब क्या है, कंप्यूटर में से भी कर सकते हो, मैं भी कर सकता हूँ। मैं कंप्यूटर में दो तीन सॉफ्टवेयर रखा है, पर मोबाइल में ज़्यादा फ्रेंडली लगता है, ज़्यादा आसान लगता है, इसलिए मैं मोबाइल से ही कर रहा हूँ। तो मोबाइल से मैंने कैसे एडिट किया, और लास्ट नाइट मैंने उस क्लाइंट को वो वाला जो ऑडियो मैंने एडिट किया था उसको मैंने भेज भी दिया है। तो वो जो लैंग्वेज था बंगाली का है, वैसे मैं बंगाली में voiceover किया था और उन्होंने मुझे voice भेजा था, उसके बाद मैंने उसको एडिट किया। तो उसको मैंने अभी ब्रेक डाउन करके दिखाऊंगा कि कैसे मैंने एडिट किया है। तो ये जो मैं बात कर रहा हूँ, आप सुन पा रहे हो, ये कुछ माइक वगैरह कुछ नहीं लगा है, मैंने ऐसे ही मोबाइल हाथ में पकड़ के रखा है और स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन कर दिया है। तो चलो यहाँ पे जाके मैं आपको दिखाता हूँ वो कैसे बनाया था। चलो यहाँ पे प्रोजेक्ट को ऑन कर लिया और प्रोजेक्ट ऑन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि चार मैंने voice लिया है। यहाँ पे आ, हो सकता था और दो एक्स्ट्रा हो सकता था। तो ऊपर का जो voice है, ऊपर का जो लेयर है वो मेरा है। तो एक लेयर में मैंने चारों कैरेक्टर का, तीन चार कैरेक्टर का voice ऐसे ही डाल दिया। मतलब यहाँ पे कैरेक्टर था कि दामाद, ससुर, साला और कुछ इंस्पेक्टर और ग्रामवासियों, मतलब पांच पांच कैरेक्टर मैंने प्ले किया है, voiceover दिया है। तो उसका ही मैंने मेरा जो ऊपर वाला ये देख रहे हो, ऊपर वाला जो लेयर देख रहे हो, माइक का साइन दिख रहा है, तो वो मैंने यहाँ पे कर दिया है। इसके बाद एक लड़की ने तीन voiceover दिया है। एक तो लड़की एक मतलब एक लड़की का रोल किया है जिसका नाम मीतू है, और लड़की का माँ, मीतू का मम्मी, उसका रोल प्ले किया है और स्टोरी टेलिंग जो होता है, मतलब एक स्टोरी में जो स्टोरी टेलिंग होता है उसका रोल प्ले किया है। और इसको एक है कार्टून वीडियो के लिए, मतलब कुछ कार्टून बन रहा है उसके लिए। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे मैंने इसको एडिट किया है। आप देख सकते हो चारों लेयर है यहाँ पे ले लिया है और कैसे मैंने लिया था वो मैंने दिखाऊंगा। तो उससे पहले ये देख लो कि कैसे यहाँ पे दिख रहा है। देखो चारों तरफ जो एक एक ये जो बॉक्स बॉक्स दिख रहा है ना आपको, ग्रीन कलर का, वायलेट कलर का और ये कौन सा कलर है, पिंक कलर का। तो ये सब एक एक डायलॉग है। तो एक एक डायलॉग मैंने अलग अलग सेट किया है स्क्रिप्ट के हिसाब से। उन्होंने मुझे स्क्रिप्ट भेज दिया था और उसी स्क्रिप्ट को देखते हुए मैंने एक एक डायलॉग को सब सजाया है। तो आप देख सकते हो तो मैंने कैसे सजाया है उसको, इसको थोड़ा प्ले करके दिखाता हूँ कि कैसे सीक्वेंस मैंने डाला है। आप देख लो, थोड़ा प्ले कर लेता हूँ। वैसे कॉपीराइट आ सकता है तो थोड़ा ही प्ले करूँगा मैं।
মা মা, তোমরা কোথায়? আমরা এসে পড়েছি, তাড়াতাড়ি এসো।
কি মিতু, আমরা বাসায় এসে পড়লাম, আর তোমাদের বাসা থেকে তো কেউ আমাদের আনতেও গেল না। আগে জানলে আসতামই না এখানে।
কি যে বলো না তুমি, আমাদেরকে আনতে যেতে হবে কেন? আমরা কি প্লেন দিয়ে এসেছি?
আরে প্লেন দিয়ে আসেনি তো কি হয়েছে, বাস স্ট্যান্ডে তো যেতে পারতো তাই না?
এ কথা বলতে বলতে তারা দুজন বাড়ির ভিতরে ঢুকতে থাকে।
मतलब देख रहे हो ऊपर वाला जो जो फर्स्ट जो यहाँ पे शुरू होता है कि एक लड़की का voice से, उसके बाद मेरा voice ऊपर आता है, उसके बाद फिर डायलॉग आता है लड़की का, फिर उसके बाद मेरा आता है, उसके बाद नीचे देख रहे हो ये पिंक कलर का ये चालू होता है, मतलब ये स्टोरी टेलिंग हो रहा है। पिंक कलर का जो देख रहे हो यहाँ पे स्टोरी हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे आएगा वायलेट कलर का, यहाँ पे लड़की का मामी शायद आ जाएगी। हाँ
আরে জামাই বাবা,
हाँ, यहाँ पे लड़की का मामी का voice है। उसके बाद थोड़ी देर बाद यहाँ पे ससुर का voice शायद आएगा।
ফিরে আসেন।
আরে জামাই বাবাজি।
हाँ, यहाँ पे आप देख रहे हो कि सीक्वेंस में मैंने सजाया है। तो यहाँ पे आ, कुछ voice वो लोग एडिट करके मतलब रॉ voice भेजा था, तो मेरा वाला voice में थोड़ा प्रॉब्लम था, इसलिए मैंने कुछ इफेक्ट लगाया है। तो क्या इफेक्ट लगाया मैं वही दिखाऊंगा आपको, क्योंकि मेरा यहाँ पे रिकॉर्डिंग का प्रॉब्लम चल रहा था, चारों तरफ दिवाली का माइक बज रहा था, तो उसके लिए प्रॉब्लम चल रहा था। तो मैंने इसको देखो कुछ इफेक्ट लगाया है voice बैकग्राउंड नॉइज़ को क्लियर करने के लिए। पहले ये देखो यहाँ पे एक voice नोट बोल के एक जो प्रीसेट है, उस प्रीसेट को मैंने यूज़ किया है। आप देख रहे हो यहाँ पे टिक साइन है, उसमें जाके यहाँ पे ये वाला जहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या क्या मैंने इफेक्ट यूज़ किया है। देखो पहले से तो एक कंप्रेसर था जो कि यहाँ पे कुछ इको वगैरह यूज़ नहीं करना है voiceover में, कुछ ऐसे डालना भी नहीं है। यहाँ पे देखो इक्वलाइज़र था, वो भी मैंने हटा दिया, रिमूव कर दिया। यहाँ पे आ, देखो, सॉरी, यहाँ पे देखो और एक इक्व कंप्रेसर मैंने डाल दिया। दो पहले से एक कंप्रेसर था और वही वाला कंप्रेसर मैंने फिर से डाला है। तो उस कंप्रेसर से थोड़ा सा यहाँ पे गेन का ऑप्शन दिख रहा हो, थोड़ा सा थोड़ा सा मैंने बढ़ाया है, हल्का सा बढ़ाया है ताकि आवाज़ थोड़ा दबा हुआ था उसको आगे पुश किया जाए कैसे, तो ऐसे इसलिए मैंने किया था। तो उसके बाद देखो पिच जो है, पिच करेक्शन मैंने नहीं किया है। यहाँ पे पिच करेक्शन करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने उसी पिच में कर रहा था, तो सही है उसके लिए। और अगर आपने अच्छा माइक यूज़ कर रहे हो, मतलब अच्छा वाला कौन सा बोलो, बोया का एम वन माइक, आपको अगर चाहिए तो मैं ये डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो वाला माइक यूज़ कर सकते हो। ज़्यादा पैसा नहीं पड़ता है, आठ सौ साढ़े आठ सौ में आ जाता है। वो माइक यूज़ कर सकते हो मोबाइल से, मोबाइल से कनेक्ट करके। और वैसे आपका अगर रूम अच्छा है, मतलब चारों तरफ से ब्लॉक्ड है, तो आप मोबाइल का माइक भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने ये बोया माउ बोया का माइक यूज़ करके ये बनाया था और आपको दिखा दिया कि यहाँ पे क्या-क्या मैंने ये किया है। वैसे आ, उस लड़की का जो voice था ठीक-ठाक ही था, इसलिए मैंने कुछ इफेक्ट वगैरह नहीं लगाया क्योंकि यहाँ पे इफेक्ट लगाने का ज़रूरत नहीं है। और आप देख सकते हो कैसे मैंने एक एक करके फाइल इंसर्ट किया था, वो मैं दिखाता हूँ। ये तो इसको छोड़ो, हाँ तो आपको आ जाना है। वीडियो थोड़ा बड़ा हो रहा है, कुछ प्रॉब्लम नहीं, आप आपको देखना है कैसे बनाया। देखो यहाँ पे प्लस वाला आइकॉन पे जाना है, उसके बाद यहाँ पे रेड वाला जो ये दिख रहा है यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे, यहाँ से भी आप रिकॉर्ड कर सकते हो, पर आप मोबाइल का जो voice रिकॉर्डर है उससे करोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा दिक्कत आ जाता है, मतलब पिच का कुछ अगर ठीक ठाक ये नहीं हुआ तो यहाँ पे दिक्कत आ जाएगा। आप पहले पहले में थोड़ा सा दिक्कत आ जाता है। तो यहाँ पे इंपोर्ट फाइल में जाना है, जहाँ पे रिकॉर्ड करके रखा है फाइल वगैरह उसको इंपोर्ट कर लेना है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे ऑडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे ऑडियो कहाँ पे कहाँ पे है, यहाँ पे देखो एक voice है। फर्स्ट लेयर में मैंने एक voice ले लिया, सेकंड वाला और एक प्लस बटन में जाके और, और सेकंड जो है उसको भी ले लेना है। ये ले लिया और थर्ड वाला ये भी ले लिया है। एक मिनट, तो ये वाला ऐसे करके आपको फाइल ऐड कर लेना है और फ्लैश करके। और मेरा वाला voice किधर गया था, कहाँ पे, कहाँ गया, कहाँ गया, शायद यही है। तो इसको ऐसे आप ले लोगे तो सबका कलर अलग-अलग आ जाएगा। इसके बाद अब देखो जैसे जैसे आपका ये है ना, एक एक जो ये बीच बीच का फा-, फासला दिख रहा है ना, यहाँ पे पहले आपको काट लगा लेना है, ठीक है ना। थोड़ा हटा हटा के काट लगा लोगे। जैसे इसको सिलेक्ट करो और यहाँ पे ये बीच वाला ये करके यहाँ पे कट लगा लो, क्योंकि ये एक एक डायलॉग है। उसके बाद फिर, फिर यहाँ पे जाओ, जाके एक एक काट लगा लो और यहाँ पे ऐसे सिलेक्ट कर लो। वैसे आपके voice के हिसाब से आपका अगर ज़्यादा नॉइज़ वगैरह आ रहा है तो आप नॉइज़ को ये कर सकते हो, रिड्यूस कर सकते हो। नॉइज़ रिड्यूस करने के लिए और एक तरीका मैं बता रहा हूँ, जिस voice में ज़्यादा नॉइज़ वगैरह आ रहा है, जैसे देखो मेरा, जैसे देखो मेरा वाला voice जो है यहाँ पे, इस voice में थोड़ा नॉइज़ है, मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ।
আসলে এটা হচ্ছে
কি মিতু,
अरे यार इसको सोलो कर लेता हूँ, चलो सोलो कर लिया और
আমরা বাসায় এসে পড়লাম, আর তোমাদের বাসা থেকে তো কেউ আমাদের আনতেও গেল না।
हल्का सा दिख रहा है। अगर आपको चाहिए कि ये वाला थोड़ा तो मतलब क्लियर है, मतलब अच्छा ही क्लियर है, तो आपको अगर लग रहा है कि इसमें थोड़ा सा नॉइज़ कैंसिलेशन करना है, वैसे आप इफेक्ट लगा के कर सकते हो, तो इफेक्ट बिना लगाए आप यहाँ से भी कर सकते हो। इसके ऊपर टच करना है, यहाँ पे देख रहे हो, और एक दिखाता हूँ, यहाँ पे देखो थ्री डॉट दिख रहेगा, यहाँ पे नीचे आ जाना है, यहाँ पे डी नॉइज़ का ऑप्शन दिखेगा, तो इसको ऐसे सिलेक्ट करोगे, ये थोड़ा सा ही क्विक कुछ ही सेकंड लेगा, फिर सिलेक्ट हो जाए, मतलब डिनॉइस हो जाएगा, जो नॉइस है भाग जाएगा।
আগে জানলে আসতামই না এখানে।
देखा, इसके बाद जो स्पेस है ना, यहाँ पे स्पेस में कुछ भी साइन नहीं है, आप कान में लगा के सुन सकते हो।
আরে প্লেন দিয়ে আসিনি তো কি?
देखा है, यहाँ पे डायलॉग जितना है, डायलॉग के बाद जितना स्पेस है ना यहाँ पे, आपको दिख रहा होगा कि ये स्पेस जाने के बाद थोड़ा सा भी, मतलब थोड़ा सा भी ये कोई भी साउंड आपको नहीं सुनाएगा, सुनाई देगा। आप देखो, कान में लगा के देखो, हेडफोन लगा के देखो, कुछ भी थोड़ा सा भी नहीं सुनाई देगा, हल्का सा हल्का सा, मतलब उसको उसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। और आपने अगर इसको कैसे प्रोफेशनल तरीके से voice अगर निकलना है और इसको कैसे एडिट करना है, आपको वीडियो अगर चाहिए इसको फुल ट्यूटोरियल, तो आप कमेंट करके बताइए अलग से। और काराओके के साथ कैसे गाना गाना है इस सॉफ्टवेयर में, वो भी हम आगे वाला वीडियो में दिखाएंगे। मैं एक गाना रेडी करूंगा, उसके बाद आपको दिखाऊंगा उसको ब्रेक डाउन करके, ठीक है। आज के लिए इतना ही। आपने देख लिया है पहले मैंने कैसे बनाया था, तो उसी के हिसाब से अगर voiceover आपको एडिट करना है तो ऐसे कर सकते हैं। हाँ, फिर से एक बार दिखा देता हूँ, मेरे को देखने में मज़ा आ रहा है। ये जो काट इतना लगाया था ना, देखो कितना अच्छा दिख रहा है। ये देखो, ये देखो कितना अच्छा दिख रहा है, कितना सारे हैं। चलो कोई नहीं, आप चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बाजू वाला बेल आइकन को दबा दो अगले वीडियो के लिए। और दोस्त लोगों को शेयर करो, जो लोग ये voice का काम करता है, voice एडिट करता है, अच्छे से एडिट नहीं कर पाता है, उनको ये वाला भेजो और देखो। और ये सॉफ्टवेयर यूज़ करो, फ्री है, बिल्कुल फ्री है, bandlab है। और कुछ अगर चाहिए, जानना चाहते हो तो मेरा इंस्टाग्राम में डीएम करो, Mist Way एट बोल के सर्च करोगे आ जाएगा, मैं लिंक के नीचे दे दूंगा। मुझे फॉलो करो और डीएम करो, कुछ प्रॉब्लम है तो मुझे बताओ। वैसे मेरा सब्सक्राइबर कम है, पर अभी नया चालू किया है तो होगा ही ना ऐसा। ठीक है, आप आ जाओ, देखते हैं फिर।